हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज हम कुछ ऐसी आदतों के बारे में बात करने वाले हैं जो कि हम इंडियंस ने फॉरेन के कंट्रीज से बड़े अच्छे तरीके से उठा ली हैं, यानी कि अपने कल्चर में उन आदतों को बहुत इजीली शामिल कर दिया गया है, लेकिन वो आदतें हमारे लिए हमारे कल्चर के हिसाब से उतनी अच्छी नहीं है, यानी कि हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छी नहीं है, हमारा कल्चर भी हमें वो नहीं सिखाता है। तो कुछ ऐसी आदतें हैं जो कि हम ब्लाइंडली फॉलो करते हैं और अपने आप को मॉडर्नाइज कहलाते हैं। तो दोस्तों इसी के बारे में बात करेंगे कि कौन सी ऐसी habits हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा मूर्खतापूर्ण है, बहुत ही ज़्यादा stupid है, लेकिन आज भी इंडिया के अंदर फॉलो की जाती है। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो दोस्तों देर किस बात की है, आपको फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिसका नाम है Sahi Jawab. नीचे दिया गया बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली चीज जो है वो है कांटे और चम्मच से खाना। तो देखिए जब तक अंग्रेज हमारे देश में नहीं आए थे तब तक हमारे देश में कहीं भी कांटा और चम्मच लेके खाने की कोई कल्चर नहीं था, कोई पद्धति नहीं थी। लेकिन जैसे ही अंग्रेज आए तो उनका हम अनुकरण करने लगे। वो कांटा और चम्मच से खाते थे, लेकिन हम ये नहीं समझ पाते हैं कि उनका जो खाना है उसे खाने के लिए कांटा, छुरी, चम्मच ऐसे हथियारों की जरूरत पड़ती है। तो वो अगर पोर्क वगैरह खाते थे तो उसको काटने के लिए उनको छोटी आरी की जरूरत पड़ती थी। साथ ही साथ ये जो पोर्क या कोई भी चीज का मांस जो होता है वो तोड़ने के लिए बहुत मुश्किल होता है, तो इसके लिए उसके टुकड़े करने के लिए कांटे की जरूरत पड़ती थी, फोर्क की जरूरत पड़ती थी। साथ ही साथ उसे उठाने के लिए उसके लिए आपको चम्मच की जरूरत पड़ती थी। तो इसके लिए ये कांटा, चम्मच, छुरी ये सब कुछ उनके खाने के हिस्से थे, यानी कि वो जो भी चीजें इस्तेमाल करते थे बर्तनों के अलावा उसमें ये भी चीजें इस्तेमाल करते थे या वो उसे शरीक करते थे। लेकिन हमने उनका देख लिया कि ये जो बड़े साहब लोग हैं वो ऐसे कांटे और छुरी के साथ खाते हैं तो हमें भी वैसा ही खाना चाहिए। तो इसकी वजह से आजकल के जमाने में हर कोई रेस्टोरेंट में जाने के बाद कांटे और चम्मच से खाने की कोशिश करता है। भले ही वो डोसा खा रहा है तो भी उसे हाथ से नहीं खाएगा, उसे कांटे और चम्मच से तोड़ने की कोशिश करेगा, फिर उसे एक साथ रोल करने के लिए स्ट्रगल करेगा, फिर उसे फोर्क से दबाएगा नीचे, फिर फोर्क के ऊपर लेके वो किसी चीज में डिप करेगा और फिर खाएगा।
तो ये चीज़ हमारे यहाँ पर थी ही नहीं। लोग तो यहाँ तक पहुँच गए हैं कि पानी पूरी भी रास्ते की साइड पर पानी पूरी भी खा रहे हैं तो उससे भी चम्मच माँग लेते हैं, तो पानी पूरी भी चम्मच से खाते हैं। तो ऐसी चीज़ें जो हैं वो हमारे कल्चर में बिल्कुल थी ही नहीं। हम हमारे कल्चर में ज़्यादातर चीज़ें जो है वो हाथ से ही खाते थे, लेकिन जैसे ही अंग्रेज़ यहाँ पर आ गए, अ, कांटे और चम्मच से खाने की हमें आदत लग गई। इसके अलावा दोस्तों एक और जो चीज़ है वो ये है कि खाने के साथ शराब या खाने के साथ-साथ सोडा या कोल्ड ड्रिंक पीना। तो दोस्तों ये जो शराब थी ये हमारे कल्चर में पहले से थी या है, बेशक है, कोई उसमें दो राय नहीं है, लेकिन खाने के साथ-साथ शराब उसको, अ, सेवन करना, शराब का सेवन करना, उसे शरीक करना खाने के साथ-साथ, आपके पूरे खाने में उसको डालना, उसको एक कोर्स का हिस्सा बनाना, ये हमारे कल्चर में बिल्कुल नहीं था। आपने कभी ये नहीं देखा होगा कि कोई आदमी, अ, मक्के दी रोटी और सरसों का साग खा रहा है और उसके साथ शराब पी रहा है, या कोई आदमी छोले भटूरे खा रहा है उसके साथ शराब पी रहा है, कोई आदमी इडली खा रहा है उसके साथ शराब पी रहा है। ये आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। लेकिन जैसे ही अंग्रेज यहाँ पर आए या हमने, अ, मैं कहूँ कि ज़्यादा दुनिया देख ली कि वो लोग कैसे उनकी कोर्स का हिस्सा होता है, वाइन उनके कोर्स का हिस्सा होता है, या, अ, और किसी तरीके की शराब, विस्की उनके कोर्स का हिस्सा होता है, तो हमारे यहाँ पर भी हम उसका हिस्सा करें तो ज़्यादा कूल लगेगा। तो इसके लिए कई लोगों ने अपने खाने का हिस्सा बना लिया शराब को, जो कि एक्चुअली ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर वेस्ट में उसको इसलिए खाया जाता है क्योंकि वहाँ का तापमान जो है वो बहुत ज़्यादा सर्द होता है, बहुत ज़्यादा सर्दी वहाँ पर पड़ती है, तो बदन के अंदर गर्मी रहे, इसकी वजह से वहाँ पर शराब को उनके खाने का हिस्सा बनाया गया है। लेकिन इंडिया के अंदर माहौल जो है वो गर्म रहता है और साथ ही साथ इंडिया के अंदर के जो खाने होते हैं उनके अंदर बहुत सारे स्पाइसेस पड़ते हैं, जो कि अगर प्राकृतिक तौर पर देखा जाए तो गर्म होते हैं, बॉडी के अंदर जाने के बाद गर्मी छोड़ते हैं। तो ऐसे गर्म तरीके के खाने खाने के बाद ऊपर से दारू पीना ये बिल्कुल एडवाइजेबल नहीं है। लेकिन ये हमारे खाद्य संस्कृति का भी हिस्सा हो गया। साथ ही साथ सोडा भी ऐसे ही बाहर से आया। तो आजकल के ज़माने में तो खैर लोग इतना सोडा नहीं पीते हैं, लेकिन उसे बड़े ज़ोरों-शोरों से प्रमोट करने की कोशिश ज़रूर करते हैं बड़े-बड़े रेस्टोरेंट्स। जैसे कि अ, आपने खा लिया मान लीजिए पाव भाजी, तो पाव भाजी के साथ-साथ पेप्सी लगा देते हैं वो कॉम्बो में। साथ ही साथ आपने खा लिए छोले और भटूरे, उसके साथ-साथ भी पेप्सी जोड़ देते हैं, कोका कोला जोड़ देते हैं, या किसी भी तरीके, खैर इनके नाम लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन किसी भी तरीके का सोडा उसमें जोड़ देते हैं, जो कि एक्चुअली हमारे खाने का हिस्सा होता ही नहीं है।
पुराने ज़माने में कोई भी आदमी जब इडली खाता होगा या पाव भाजी खाता होगा, तब कोई सोडा नहीं पीता है, क्योंकि उसमें सोडा पीने की ज़रूरत ही नहीं है उस मील्स में। ये भी वेस्टर्न कल्चर्स में सोडा इसलिए पिया जाता है क्योंकि वो लोग ब्रेड बहुत ज़्यादा खाते हैं, मैदे से बने हुई चीज़ें बहुत ज़्यादा खाते हैं, तो उसको पचाने के लिए सोडे की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि उनको कॉन्स्टिपेशन की समस्या आती है, उनको एसिडिटी की समस्या आती है, तो उसे न्यूट्रलाइज करने के लिए सोडे का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन हिंदुस्तानी खाने में ऐसे कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। हिंदुस्तानी खाने के अंदर अगर मैदा है भी तो पूरा खाना आपका मैदे से बना हुआ नहीं होता है, उसमें मैदे का इस्तेमाल बहुत कम तौर पर किया जाता है, तो आपको सोडा पीने की ज़रूरत नहीं होती है। फिर भी हमारे सारे रेस्टोरेंट्स के अंदर अगर कॉम्बो बना रहे हैं तो सोडे को उसमें ज़रूर शरीक करते हैं वो लोग, सोडे को उसमें ज़रूर डालते हैं, जो कि हमारे खाने का हिस्सा नहीं है और ना ही हमें पीना भी चाहिए उसे। अगली चीज़ है दोस्तों बर्थडे से रिलेटेड, तो एक बहुत ही घिनौना कल्चर हमारे यहाँ पर आता जा रहा है। खैर ये बहुत ज़्यादा अभी प्रचलित नहीं है, लेकिन इसका जो प्रसार है बड़े तेज़ी से हो रहा है। आजकल हम बहुत ऐसे वीडियोस देखते हैं कि किसी एक आदमी का बर्थडे होता है, वो केक कट करता है और फिर उसी केक को लेके उसके मुंह पर पोता जाता है और पूरा का पूरा केक जो है वो बर्बाद किया जाता है। ये हमारी संस्कृति कभी भी नहीं थी। खाने को बर्बाद करना ये हमारे यहाँ पर पाप माना जाता है। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, केक को काटते हैं, उसी खाने की चीज को उसके मुंह पर पोतते हैं, उसके पूरे शरीर पर पोतते हैं, फिर वो जाता है पूरा वो धो देता है, यानी कि खाने की चीजों को आप बर्बाद कर रहे हैं। वो भी हमारे जैसे देश में जहां पर आज न जाने कितने ही सारे बच्चे जो हैं वो रात को भूखे सोते हैं, लेकिन आप जो हैं इतने महंगे महंगे केक लेकर आते हैं, उसको काटते हैं, मुंह पर पोतते हैं और धो देते हैं। तो ये एक तो हमारे कल्चर का हिस्सा था भी नहीं, और ये जो है इससे आपके अंदर एक बहुत घटिया तरीके का एटीट्यूड आता है कि हाँ हमारे पास पैसे हैं तो हम अ, कोई भी खाने की चीज़ को बर्बाद कर सकते हैं। बजाय इसके अगर आपने वही पैसे दो चार केक लेके आइए, काटिए, खुद भी खाइए, कुछ गरीब को खिलाइए, तो शायद उनकी दुआ आपको ज़्यादा लगे। तो ये भी एक कल्चर का हिस्सा है जो बाहर से हमारे यहाँ पर आया है, लेकिन बहुत ही गलत तरीके की चीज़ जो है वो हमने अडॉप्ट कर ली है। अगली चीज़ जो है वो भी बर्थडे से ही रिलेटेड है, वो ये है कि हमारे यहाँ पर कैंडल लगाए जाते हैं और उनको फूंक मार के बुझा दिया जाता है। ये भी पहले से हमारे कल्चर का हिस्सा बिल्कुल नहीं था, बल्कि हमारे कल्चर में तो दीपक जलाने का रिवाज है। हमारे कल्चर में दीपक जलाते हैं, उसे कभी बुझाते नहीं हैं। लेकिन आज क्या होता है कि किसी का तेईसवां बर्थडे है तो तेईस कैंडल लगाई थी भाई हमने, उसका तीसवां बर्थडे था तो तीस कैंडल लगाई थी, उसने फूंक मार के बुझा दी। तो ये हमारे कल्चर का हिस्सा है ही नहीं कि दीपक जलाए और उसे हम फूंक मार के बुझा दें। तो ये भी बाहर से आई हुई चीज़ है जो कि हमने ब्लाइंडली फॉलो की है हमारे कल्चर को ना देखते हुए। और अगर देखा जाए तो उसका सिग्निफिकेंस अगर किसी से पूछा जाए कि क्यों भाई ये जो कैंडल्स है वो क्यों फूकी जाती हैं, तो कोई नहीं बता पाएगा कि इसके पीछे का सिग्निफिकेंस क्या है। बस चार लोग करते हैं, उनको हमने देख लिया तो हम भी करते हैं। तो ऐसी तरीके की चीजें जो हैं उससे हमें परहेज करना चाहिए एक्चुअली। अगली चीज दोस्तों जो है वो ये है Bed Tea. तो खैर इसका ज़्यादा चलन तो नहीं है, लेकिन फाइव स्टार होटल्स में Bed Tea जो है बड़ा ही बड़ा इसका मुद्दा बनाया जाता है कि आपको ना Bed Tea मिलेगा। तो Bed Tea में एक्चुअली होता यह है कि लिटरली आप जब उठते हैं तो आपके सामने चाय ला करके रख देते हैं। तो ये एक बहुत ही अनहाइजीनिक चीज़ को बढ़ावा देता है। आप दांत भी नहीं मांजते हैं, ऐसे ही चाय पी लेते हैं। तो इससे मुंह के अंदर के जो भी कीटाणु हैं सारे आपके पेट के अंदर फिर से चले जाते हैं। ये हमारे संस्कृति का भी हिस्सा नहीं था। हमारे संस्कृति में तो जल्दी उठ करके सबसे पहले अपने आप को साफ सुथरा करें और उसके बाद नाश्ता करने का रिवाज है। लेकिन यहाँ पर वेस्टर्नाइजेशन की वजह से या कुछ उनकी चाल चलनों को हमने ब्लाइंडली फॉलो करने की वजह से ये Bed Tea का चलन आ चुका है कि आदमी जैसे भी उठ जाए उसको सबसे पहले चाय थमा दो कि पहले तो चाय पीजिए और फ्रेश हो जाइए। लेकिन ये बिल्कुल ही हेल्दी नहीं है, ये बहुत एक अनहेल्दी हैबिट है। अगली चीज दोस्तों आपको शायद सुन करके उसकी घिन आए, लेकिन सच है, बताना हमारा काम है। तो अगली चीज ये है कि हमने अंग्रेजों से उनके पेट साफ करने की जो सिस्टम है वो भी अडॉप्ट कर ली है। तो ये जो commode वाली सिस्टम है ये भी हमारे देश में पहले नहीं हुआ करती थी। और commode वाले सिस्टम में सबसे जो ड्रॉबैक है, मैं कहूँगा सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि आपका सिटिंग पोस्चर कुछ बिल्कुल ऐसा हो जाता है, बिल्कुल 90 डिग्री एंगल में आप बैठते हैं। इसकी वजह से पेट के ऊपर प्रेशर नहीं पड़ता है और जो काम करने के लिए आप वहां पर गए हैं वो काम ठीक ढंग से नहीं होता है। फिर बाहर आने के बाद आदमी कहता है कि यार पेट साफ नहीं हो रहा है, कुछ ठीक नहीं लग रहा है। फिर इन लोगों को प्रेशर आने के लिए चाय पीनी पड़ती है। तो इसकी वजह से फिर से ये Bed Tea वाला जो चलन है वो चालू हो जाता है कि मुझे टॉयलेट जाने से पहले ना चाय पीने की बड़ी आवश्यकता है, या टॉयलेट जाने से पहले मुझे तंबाकू खाने की बड़ी आवश्यकता है, इसकी वजह से मुझे प्रेशर आता है। अगर मैं चाय नहीं पीऊंगा, अगर मैं तंबाकू नहीं खाऊंगा तो मुझे प्रेशर ही नहीं आता है। तो देखिए ये अगर आपके घर में ऐसे commode वमोड लगी हुई है तो इसकी वजह से भी हो रहा है क्योंकि आपके पेट के ऊपर प्रेशर ही नहीं पड़ता है, तो जो चीज़ बाहर जानी चाहिए वो बाहर नहीं जा रही है। तो दोस्तों ये कुछ आदतें हैं जो हमने बाहर से उठाई हैं, ब्लाइंडली उठाई है कि क्या उनका हमारे यहाँ पर कोई सिग्निफिकेंस है क्या, क्या हमारे लिए वो कारगर साबित हो सकती हैं क्या, इसका कोई भी हमने विचार नहीं किया, बस उनको ब्लाइंडली फॉलो करते चले गए। ऐसे ही और एक आदत है, वो है Ripped Jeans की।
तो देखिए, पहले-पहले तो इंडिया में इसका चलन नहीं था, लेकिन आजकल के ज़माने में ये Ripped Jeans का बड़ा फैशन आ चुका है। खैर लोग इसे फैशन के तौर पर पहनते हैं, बड़े चाव से पहनते हैं। मेरा उनके लिए कोई कहना नहीं है, अगर आपको पहनना है आप ज़रूर पहनिए, लेकिन ये हमारे संस्कृति का हिस्सा नहीं था, ये बात ज़रूर है। क्योंकि हमारे संस्कृति में तो फटे हुए कपड़े पहनना अशुभ माना जाता है कि अगर कोई फटे हुए कपड़े पहनकर जा रहा है तो उसको तो गरीब माना जाता है, या कोई अगर भरे घर में कोई फटे हुए कपड़े पहनकर बैठ रहा है तो उसको अशुभ माना जाता है। लेकिन हमने उसी को अपनी स्टाइल बना दी, क्योंकि हमने ये बाहर के देशों में देख लिया, अलग-अलग जगहों पर उस जीन्स को फाड़ा जाता है, टी शर्ट को फाड़ा जाता है और वैसे कपड़े पहनकर वो बाहर जाते हैं, उसको स्टाइल बताते हैं। तो खैर उन्होंने तो स्टाइल बना दी, लेकिन ज़रूरी तो ये नहीं था कि हम उनकी स्टाइल उठा लें या उसको अडॉप्ट कर लें। लेकिन ये भी खैर इंडिया के अंदर आज के ज़माने में चलता है। तो दोस्तों खैर यही कुछ आदतें थी जो कि हमने ब्लाइंडली फॉलो की है। तो दोस्तों आपको इसके बारे में क्या लगता है, क्या ये आदतें ठीक हैं या इन आदतों को हमने ब्लाइंडली फॉलो किया है और इन्हें बदलने की ज़रूरत है? दोस्तों आपकी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा।